ग्लोबल मार्केट से मिले खराब संकेतों से देश के घरेलू शेयर बाजार हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन लाल निशान के साथ खुले। कारोबारी सत्र के अंत में शेयर बाजार भारी गिरावट के साथ बंद हुआ। Sensex व Nifty दोनों में दिन भर बिकवाली का माहौल चलता रहा और लाल निशान के साथ कारोबार किया। इससे पहले चार सत्र की गिरावट के बाद गुरुवार को शेयर बाजार में तेजी आई थी। कारोबारी सत्र के अंत में 30 अंक वाला Sensex एक सौ सोलह दशमलव चौरासी अंक गिरकर चौवन हजार तीन सौ तीन दशमलव चौवालीस पॉइंट पर बंद हुआ। इसके अलावा दो सौ छिहत्तर दशमलव तीस Nifty गिरकर सोलह हजार दो सौ एक दशमलव अस्सी के स्तर पर पहुंच गया। शुक्रवार के कारोबारी सत्र के दौरान Sensex ने चौवन हजार दो सौ पांच दशमलव निन्यानवे का लो लेवल छुआ। इसी तरह Nifty भी सोलह हजार एक सौ बहत्तर दशमलव साठ के स्तर तक गया। Nifty के टॉप लूजर्स में Kotak bank, HDFC, Bajaj finance, Hindalco और रिलायंस रहे। टॉप गेनर्स में Asian paint, Grasim, Apollo hospital, Nestle India और टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट रहे। कारोबार के अंत में Sensex के 30 में से केवल 6 शेयर में तेजी देखी गई। जिन शेयर में तेजी देखी गई उनमें Asian paint, Nestle India, doctor Reddy, UltraTech cement और एक्सिस बैंक रहे। इससे पहले शुक्रवार सुबह शेयर बाजार की शुरुआत भारी गिरावट के साथ हुई थी।